हेलो व्यूअर्स, मैं हूं विजय और आप देख रहे हैं बैंको करियर एकेडमी के यूट्यूब चैनल को। आप सभी लोगों का इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। आज है 28 मई 2021। The Times Of India के अपन एक मुख्य एडिटोरियल की चर्चा करने जा रहे हैं। तो चर्चा करने से पहले जो है वो उसकी हेडिंग देख लेते हैं सबसे पहले अपन। तो आज के अपने एडिटोरियल की हेडिंग है we must know. We must know जो है ये हेडिंग जो है अभी आपने जो है आज ही के न्यूज़पेपर में सुना होगा कि जो बाइडन जो है वो फिर से एक बार जो है वो covid19 जो है वायरस कहाँ से निकल कर आया है, वो एक प्राकृतिक तरीके से फैला है या उसे जो है वो फैलाया गया है या वो एक मानवीय भूल की वजह से जो है वो फैला है, इस चीज़ की जो है वो जानकारी जो है वो हमें मिलनी चाहिए। इसी के बारे में जो है वो यहाँ पे बोला जा रहा है। तो we must know यानी हमें निश्चित तौर पर जानना चाहिए। Did covid19 come out of a lab, कि covid19 जो है वो एक लैब के माध्यम से जो है वो बनाया गया है, उससे बाहर आया है। लैब कौन सी? वुहान सिटी के अंदर जो वायरोलॉजी की लैब है उससे बाहर आया है। China must share all the relevant data and evidence. तो यहाँ पे ये भी बात बोली जा रही है कि चाइना को निश्चित तौर पर जो है इससे संबंधित जो है जितने भी जो है वो डेटा हैं या एविडेंस जो प्रमाण इसके पास जो है मौजूद है चाइना के पास, वो यहाँ पे जो है वो विश्व के साथ साझा जो है उसको करना चाहिए। तो ये जो है वो इसकी मेन जो है वो हेडिंग और सब हेडिंग यहाँ पे दे रखी है। तो इसी जो है वो एडिटोरियल के अंदर अपन ये चर्चा करेंगे कि क्यों यहाँ पे जो है वो दोबारा सवाल खड़े किए जा रहे हैं यहाँ पे जो है वो चाइना के ऊपर, कि उसने कहीं ना कहीं जो है वो या तो मानवीय भूल के तहत या फिर इंटेंशनली जो है वो इस तरीके का वायरस जो है वहाँ पे बनाया गया है लैब के अंदर, और लैब से ही कहीं ना कहीं वो जो है वो लीक होके पूरे विश्व भर के अंदर वो तबाही मचा रहा है। तो इसके बारे में जानकारी यहाँ पे जो है वो शेयर की गई है। तो आज के जो है वो मुख्य एडिटोरियल के हिस्से पे अपन अब चलते हैं। तो प्रतिदिन की तरह आज सबसे पहले जो है वो कुछ सेंटेंसेस के अंदर अपन पार्ट्स ऑफ स्पीच को जानने का प्रयास करेंगे यहाँ पे, और इनका अर्थ भी अपन पहले जान लेते हैं। Over the last 17 months covid19 has relentlessly invaded every part of the world and killed at least 3.5 million human beings. यानी कहने का मतलब क्या है कि ओवर the last 17 months यानी पिछले 17 महीनों के अंदर covid19 ने जो है रिलेंटलेसली का मतलब लगातार तरीके से इन्वेडेड, इन्वेडेड का मतलब प्रहार किया है, अटैक किया है, एवरी पार्ट यानी प्रत्येक हिस्से के ऊपर विश्व के अंदर, एंड किल्ड और जो है वो मार दिया है कम से कम जो है वो 35 लाख जो है वो ह्यूमन बींग्स को, यानी कम से कम 35 लाख जो है वो मानव को जो है वो यहाँ पे मार दिया गया है इस वायरस के द्वारा।
येट फिर भी we still do not know how SARS COVID two जो है, यानी किस तरीके से जो है वो कोविड जो यहाँ पे सार्स का ही एक जो प्रकार ये जो वायरस है, the virus that causes COVID nineteen came to be among us, यानी हमारे बीच में वो वायरस किस तरीके से जो है वो आया है, जो यहाँ पे कोविड नाइन्टीन का कारण बना है, यहाँ पे यह कारण यहाँ पे बना हुआ है, वो किस तरीके से हमारे बीच में आया है, ये अभी भी जो है वो हमारी जानकारी में नहीं है। तो ये सबसे बड़ा पहलू जो है वो यहाँ पे सवाल खड़ा किया गया है कि अभी भी ये किसी को भी नहीं पता कि किस तरीके से वायरस आया है, ये जानवरों के माध्यम से फैला है या फिर जो है वो वुहान की जो है वायरोलॉजी लैब के माध्यम से फैला है। इसी के बारे में ये पूरा आर्टिकल यहाँ पे लिखा गया है और इसकी पूरी चर्चा यहाँ पे जो है वो की जाएगी। तो आगे चलने से पहले जो है वो अपन यहाँ पे पार्ट्स ऑफ स्पीच को यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे नीचे मैंने आपको हिंट के तौर पर दे भी दिया है कि ग्रीन कलर के अंदर जो भी हैं वो नाउन हो सकती हैं, नाउन फ्रेज हो सकती हैं और प्रोनाउन हो सकती हैं। तो यहाँ पे जो है कोविड नाइन्टीन मंथ्स जो हैं, part, world, million human beings और इसके बाद में सार्स कोविड टू वायरस है, इसके बाद में जो है वो दैट है, ये कहीं ना कहीं जो है वो नाउन और प्रोनाउन का यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो देखो प्रोनाउन यहाँ पे क्या है, जैसे अस है वो एक प्रोनाउन का यहाँ पे काम कर रहा है, ठीक है, और दैट भी जो है वो एक रिलेटिव प्रोनाउन है, ये भी एक प्रोनाउन का यहाँ पे काम कर रहा है दैट यहाँ पे, ठीक है। कोविड नाइन्टीन जो है वो यहाँ पे मैंने बता ही दिया। वी जो है वो भी एक प्रोनाउन का काम कर रहा है यहाँ पे। इसी तरीके से जो है वो यहाँ पे ये सारे जो वर्ड हैं, ये मंथ्स जो है वो कोविड नाइन्टीन, देखो यहाँ पे जो है आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि यहाँ पे जो है वो मंथ्स भी जो है वो नाउन का रूप है और कोविड नाइन्टीन भी जो है वो नाउन का फॉर्म यहाँ पे है। तो इस तरीके से ये जो सारी चीज़ें हैं वो नाउन का जो है वो यहाँ पे भूमिका निभा रही है। देखो बीइंग्स जो है वो बेसिकली नाउन है और कई जगह आपको देखने को मिलेगा कि ह्यूमन जो है वो एडजेक्टिव का काम यहाँ पे कर रहा है। तो अपन वैसे जो है वो इसको यहाँ पे नाउन ही कंसीडर करेंगे। ह्यूमन बीइंग जो है इसको एक जो है वो नाउन फ्रेज के तौर पर अपन देखेंगे और एक कलेक्टिव जो है वो यहाँ पे नाउन अपन इसको यहाँ पे देखते हैं। इसके बाद में अपन जो है वो यहाँ पे रेड कलर के अंदर जो यहाँ पे है वो सारी प्रेपोजिशंस है, जैसे ओवर है, ऑफ है, एट है, टू है, ये सारी प्रेपोजिशन का काम कर रही है, एमंग है यहाँ पे।
इसके बाद में जो है वॉलेट कलर का जो है वो सारा यहाँ पे वर्ब्स है। जैसे यहाँ पे जो है वो हैज़ यहाँ पे जो है वो किसका काम कर रहा है, हेल्पिंग वर्ब का काम कर रहा है। इन्वेडेड मैन वर्ब है यहाँ पे, किल्ड भी मैन वर्ब है, don't know ये भी जो है वो यहाँ पे वर्ब, हेल्पिंग वर्ब और मैन वर्ब के तौर पर काम कर रहे हैं। कॉजेज जो है वो भी यहाँ पे मैन वर्ब के तौर पर काम कर रहा है। कैम जो है वो यहाँ पे मैन वर्ब है। ये टू बी जो है वो टू और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के तौर पर यहाँ पे काम कर रहा है। इसके बाद में जो है यहाँ पे जो स्काई ब्लू कलर के अंदर हैं वो सारे एडवर्ब्स हैं यहाँ पे। तो रिलेंटलेसली यानी जिसको, जिसका मतलब होता है कंटिन्यूअस या लगातार, तो वो इन्वेडेड की विशेषता यहाँ पे बता रहा है, तो ये एडवर्ब का यहाँ पे काम कर रहा है। इसी तरीके से स्टिल जो है वो भी यहाँ पे क्या है, एडवर्ब का काम यहाँ पे कर रहा है। और हाउ भी यहाँ पे जो है वो किसका काम कर रहा है, एडवर्ब के तौर पर यहाँ पे काम कर रहा है। इसके बाद में जितने भी डार्क ब्लैक, ब्लैक हैं और जिनको अंडरलाइन किया गया है वो यहाँ पे डिटर्मिनर्स हैं। जैसे कि यहाँ पे दी आर्टिकल है, ये मैं काफ़ी दफ़े बता चुका हूँ, डिटर्मिनर होता है यहाँ पे। एवरी जो है वो यहाँ पे डिटर्मिनर का काम कर रहा है, दी आर्टिकल डिटर्मिनर है यहाँ पे। और यहाँ पे और भी जैसे दी आर्टिकल डिटर्मिनर है। इसके बाद में देखो यहाँ पे लास्ट है जो है, लास्ट वैसे जो है वो एडजेक्टिव का काम भी यहाँ पे करता है और ये एक डिटर्मिनर के तौर पर भी अपन यहाँ पे इसको देख सकते हैं। इसी तरीके से लिस्ट जो है वो भी यहाँ पे डिटर्मिनर का काम कर रहा है, एवरी भी डिटर्मिनर है यहाँ पे। तो ये सारे जो है वो डिटर्मिनर का काम यहाँ पे कर रहे हैं। इसके बाद में जो है वो अपन कंजक्शन की बात करें यहाँ पे, जो सेंटेंसेस और शब्दों को जोड़ने का काम करता है, तो एंड जो है वो यहाँ पे कंजक्शन का काम कर रहा है, यट भी जो है वो कंजक्शन का काम कर रहा है यहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें अपन ने यहाँ पे जानी कि कौन सी चीज़ें नाउन है, कौन सी चीज़ें प्रोनाउन है, नाउन फ्रेजेस कहाँ पे हैं, रेड कलर में किस तरीके से प्रपोजिशन यहाँ पे काम कर रही है, कौन सी वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब है, यहाँ पे मैन वर्ब है, स्काई ब्लू वाले एडवर्ब्स का काम कर रहे हैं और dark black letters with underline जो है वो डिटर्मिनर्स का यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो यह स-, ये सारी स्ट्रक्चर्स अपने, अपन ने पार्ट्स ऑफ स्पीच की पहचाननी यहाँ पे सीखी। अब इसके बाद में अपने मुख्य एडिटोरियल को अपन यहाँ पे लगातार देखेंगे। तो पिछले लाइन में अपन ने देखा था कि अपन को अभी तक ये नहीं पता लगा है कि वायरस जो है वो हमारे बीच में कैसे आया है। अब उसी को आगे कंटिन्यू यहाँ पे लेखक कर रहा है कि एट कॉर यहाँ पे यानी मुख्य तौर पर there really is one reason for this, यहाँ पे मुख्य तौर पर एक कारण है यहाँ पे वास्तव में। अब वो कारण यहाँ पे क्या बता रहा है China's inflexible obfuscation of the pandemic's origin story. तो चाइना की यहाँ पे जो दृढ़ता है किसको लेकर, ऑफस्केशन को लेकर। ऑफस्केशन का मतलब यहाँ पे जो है वो क्या है, जो अस्पष्टता है, है ना, किसी चीज को लेकर वहाँ पे अस्पष्टता जो चाइना की नजर आ रही है। Of the pandemic's origin story, कि इस महामारी का जो है जो उद्भव की जो कहानी है उसको लेकर चाइना जो है वो यहाँ पे अस्पष्टता को लेकर दृढ़ बना हुआ है। यही सबसे बड़े कारण यहाँ पे बताया गया है। Scientists have still managed to put together evidence that both weakens the theory of natural emergence in Wuhan and strengthens the possibility that the virus originated in a lab there. तो वैज्ञानिक जो है वो अभी भी इस चीज़ को मैनेज कर रहे हैं, यहाँ पे उन्होंने मैनेज किया है सारे के सारे जो है वो प्रमाणों को यहाँ पे एक साथ लाने का, that both weakens the theory of natural emergence and Wuhan, जो यहाँ पे क्या कर रहा है दोनों तरीके से, जो नेचुरल प्राकृतिक तरीके से जो इस वायरस की उद्भव जो वुहान के अंदर हुआ है यहाँ पे, उस थ्योरी को ये कमजोर बनाता है और स्ट्रेंथन करता है, मजबूती देता है। किसको, जो संभावना है वायरस की कि भाई वो लैब के अंदर बनाया गया है, उस मुद्दे को ये जो है वो ताकत देता है यहाँ पे। तो यहाँ पे वैज्ञानिकों ने जो एक साथ तरीके से जो एविडेंस को यहाँ पे साथ में लाने का जो प्रयास यहाँ पे किया है, उन प्रयासों से ये चीज़ें सामने निकलकर वहाँ पे आती है। तो ये बात यहाँ पे लेखक ये बताना चाह रहा है। इसके बाद में आगे चलते हैं अपन। The entire global community must back the Biden administration as it now ramps up efforts towards a definitive conclusion. तो यहाँ पे जो है पूरे की पूरी विश्व समुदाय को मस्ट बैक यानी निश्चित तौर पर जो है वो सपोर्ट करना चाहिए बाइडन के एडमिनिस्ट्रेशंस को, एज it क्योंकि ये जैसा कि now ramps ups, ramps ups का मतलब, रैंप अप का मतलब होता है बढ़ाना, एफर्ट्स प्रयासों को, टुवर्ड्स किसकी तरफ, ए डेफिनेटिव कंक्लूजन, एक स्थायी जो है वो निर्णय की तरफ वो अपने प्रयासों को जो है वो बढ़ा रहा है। Because if, क्योंकि अगर we can not even find out, हम यदि इस चीज को नहीं जान सकते, what set off this catastrophe, कि इस तबाही की जो है वो शुरू कहाँ से हुआ है, ये शुरुआत कहाँ से हुई है। सेट ऑफ का मतलब होता है शुरू होना, कैटास्ट्रोफे के मतलब तबाही जो है।
We are sitting ducks for next one, तो हम जो है वो निश्चित तौर पर, ये सिटिंग डक का मतलब क्या होता है, जिस पे आसानी से हमला किया जा सके, ठीक है। सिटिंग डक का मतलब जिस पे आसानी से दोबारा हमला किया जा सके। तो यदि अपन इस चीज़ को नहीं ढूंढ पाए कि भाई इस वायरस की या इस महामारी का उद्भव कहाँ से हुआ है, तो निश्चित तौर पर हम जो है वो एक दूसरे अटैक के लिए जो है वो यहाँ पे बैठे रहे हैं। तो ये स्थिति यहाँ पे बता रही है कि भाई यहाँ पे ये जानना बहुत बेहद ज़रूरी है कि वायरस का उद्भव हुआ कहाँ से है आखिर। Around this time last year, पिछले साल इसी समय, it was widely accepted the virus has transmitted to human at a live animal market. Live animal market जिसको अपन जो है वो चाइना के वुहान के अंदर वेट मार्केट भी कह-, कहते हैं, जहाँ पे जीवित जीव जंतु जो है उनकी मार्केटिंग की जाती है, उनको बेचा जाता है यूज़ करने के लिए। तो पिछले साल जो है वो एक व्या-, व्यापक तौर पर यह स्वीकार किया गया था कि वायरस का जो ट्रांसमिशन जो मानव के अंदर हुआ है वो इस लाइव एनिमल मार्केट में हुआ है। But as science journalist Nicholas Wade summarises, लेकिन जैसा कि एक जो है वैज्ञानिक जो जर्नलिस्ट हैं यहाँ पे, जो इस तरीके के जर्नल्स में लिखा करते हैं, जिनका नाम निकोलस वैड है, काफ़ी फेमस जो है वो जर्नलिस्ट हैं ये, समराइजेस, जिन्होंने जो है वो संक्षेप में कहा है कि ऑल the interim month, कि ये जितने भी अंतरिम महीने रहे हैं यहाँ पे, सपोज्डली यानी जो है वो अनुमान लगाते हुए या इस तरीके के कथित तौर पर कि सुपर एफिशिएंट चाइनीज अथॉरिटीज़, की जो सबसे ज़्यादा सक्षम जो चाइनीज़ जो है अधिकारी वर्ग है, अथॉरिटीज़ जो है यहाँ पे, simply have not turn up, यानी उन्होंने जो है वो इस चीज़ को प्रकट यहाँ पे नहीं किया। किस चीज़ को प्रकट नहीं किया? एविडेंस, प्रमाणों को जो वायरस से जुड़े हुए हैं यहाँ पे, जो मेकिंग मल्टीपल इंडिपेंडेंट जंप्स, जो यहाँ पे बहुआयामी या बहुरूप जो है वो जो जंप यानी एक प्रजाति जो है किस तरीके से वायरस की जो प्रजाति है वो एक जो है वो समुदाय से दूसरे समुदाय में वो ट्रांसफ़र किस तरीके से हो रही है, इसका कोई प्रमाण वहाँ पे जो है वो नहीं सामने रखा गया। फ्रॉम इट्स इंटरमीडिएट होस्ट, जो उसके इंटरमीडिएट होस्ट है जहाँ से वो मानव में ट्रांसफ़र हुआ है, टू पीपल, लोगों के बीच में, as both SARS one and MERS virus did, जैसा कि जो है वो सारस फर्स्ट और मर्स वायरस के अंदर जो है वो देखा गया था या उसके अंदर हुआ था कि किस तरीके से वो इंटरमीडिएट होस्ट के माध्यम से मानव के अंदर पहुँचा था, वो प्रमाण यहाँ पे covid19 के वायरस के नहीं मिल पा रहे हैं। तो इसका मतलब ये अनुमान लगाया जा सकता है कि निश्चित तौर पर वो प्राकृतिक तरीके से वहाँ पे नहीं फैला है। ऐसी बात जो है वो लेखक यहाँ पे लिख रहा है।
Attention has now shifted to the Wuhan Institute of Virology. अब जो ध्यान है पूरे विश्व का वो किस तरफ चला गया है? वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी की तरफ शिफ्ट हो गया है। From whose portal celebrated bat lady. अब देखो वुहान के अंदर जो है एक लेडी है जिनका नाम बैट लेडी है, इनको वैसे इनका नाम जो है वो क्या है, सी हैंगले है। सी हैंगले एक बहुत बड़ी वायरोलॉजिस्ट जो है यहाँ पे है, यानी वायरस से जुड़ी हुई जो है चीज़ों पे शोध करने वाली महिला है जो मुख्य तौर पर चाइनीज़ हैं। Did not साई, यानी इस चीज़ से वो जो है वो शर्म नहीं रखती थी, फ्रॉम डिमांडिंग, मांग करने को लेकर, एन अपोलॉजी यानी माफ़ीनामे को, फ्रॉम प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से, for being open to the theory from the lab की जो है, यदि लैब की जो थ्योरी है यदि उसका खुलासा होता है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो है वो इस चीज़ को जो है वो सेलिब्रेट किया जा रहा है या वहाँ पे दिखाया जा रहा है। तो ऐसा होता तो यहाँ पे बैट लेडी जो है वो उसको यहाँ पे शर्म नहीं थी कि वो जो है प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से जो है वो माफ़ी वहाँ पे मांगे। सिंस then, तब से, हर क्लेम्स, हर किसका जो यहाँ पे सी हैंगले का जो क्लेम्स है, जो दावे पेश किए गए ऑफ जीरो इन्फेक्शन की, वहाँ पे शून्य इन्फेक्शन है, कहाँ पे W I V, W I V का मतलब यहाँ पे क्या है, Wuhan Institute of Virology, have been hollowed, यानी वो सारे जो है वो क्या हो गए, खोखले हो गए। किसके माध्यम से, बाउंड बाई काउंटर क्लेम्स, जो एक दोबारा जो है वो दावे और जो है प्रतिदावा किया, यानी जवाबी दावे जो किए गए ऑफ सेवरल रिसर्चर्स की, बहुत सारे जो है वो शोधकर्ताओं के द्वारा, बिकमिंग सिक, बीमार हो रहे होने को लेकर, before the official covid nineteen break, यानी कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक जो फैला था उससे पहले जो है कि स्थिति की जो है वो बीमार हो रही अवस्था को यहाँ पे जो है वो निरूपित किया गया, काउंटर क्लेम किए गए, उसके दावे यहाँ पे किए गए, तो उससे जो है वो यहाँ पे इन चीज़ों को खोखला बना दिया गया। This may have been the first cluster, और ये जो है वो यहाँ पे पहला समूह हो सकता है यहाँ पे। इक्वली समान तौर पर अदर प्रॉक्सिमेट लेब, यानी जितने भी इसके आसपास की जो लेब है यहाँ पे, मैरिट्स, मैरिट्स का मतलब वो भी यहाँ पे योग्य है। क्लोजर इन्वेस्टिगेशन, क्लोजर इन्वेस्टिगेशन का मतलब उनके ऊपर भी जो है वो गहन जांच के लिए उसके आसपास की लैब भी यहाँ पे जो है वो लायक है कि उनके ऊपर भी ये काम किया जाना चाहिए यहाँ पे। There is a grim warning, grim warning का मतलब एक सख्त चेतावनी है यहाँ पे, here about all gain of function research. देखो गेन ऑफ फंक्शन रिसर्च का मतलब क्या होता है, ये एक बहुत ही खतरनाक शोध होता है जिसमें एक प्राकृतिक वायरस को कृत्रिम तरीके से यानी लैब के अंदर, प्रयोगशाला के अंदर उसको एक खतरनाक वायरस में तब्दील किया जाता है जो कहीं ना कहीं आर्टिफिशियल तरीके से तैयार हुआ होता है और मानव को वो कहीं ना कहीं बहुत बड़े पैमाने पर नुकसान पहुंचा सकता है। यानी उसके एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं यहाँ पे उसको जो है उसका स्वरूप चेंज करने के लिए, उसी को अपन साइंस की भाषा के अंदर गेन ऑफ फंक्शन रिसर्च यहाँ पे बोलते हैं। और ये बहुत ही खतरनाक जो है वो स्थिति है रिसर्च के लिए। विच गोड्स पैथोजन, गोड्स का मतलब यहाँ पे क्या होता है, प्रेरित करना यहाँ पे, है ना, गोड्स का मतलब प्रेरित करना, पैथोजन का मतलब जो रोग फैलाने वाले कारक हैं, इनटू मोर डेंजरस अवतार, यानी ज्यादा खतरनाक स्वरूपों में जो है वो उनको क्या कर देता है, तब्दील कर देता है, प्रेरित करता है तब्दील करने के लिए। साइंटिस्ट यानी जो वैज्ञानिक हैं, मस्ट स्टॉप, उनको जो है वो इस चीज को रोक देना चाहिए। सच इस तरीके के जो है फ्रैंकेस्टीनियन जो वर्क है, फ्रैंकेस्टीनियन वर्क का मतलब क्या होता है, जो किसी ओरिजिनेटर को दबाने के लिए है, यानी कहाँ से वायरस की उत्पत्ति हुई है, यदि उस बात को दबाया जाने वाला कार्य किया जा रहा है तो उसी कार्य को जो है वो यहाँ पे क्या बोला जाता है, फ्रैंकेनस्टेनियन जो है वो वर्क यहाँ पे बोला जाता है। But more immediately a concerted global effort is needed to get the truth out of Wuhan. लेकिन ज़्यादा जो है वो सख्त ज़रूरत यहाँ पे जो है वो किस चीज़ की है कि कंसर्टेड ग्लोबल एफर्ट किया जाए। कंसर्टेड ग्लोबल एफर्ट का मतलब एक साथ जो है वो संगठित प्रयास यहाँ पे हो, उनकी ज़रूरत है यहाँ पे, ताकि वुहान की सच्चाई को जो है वो यहाँ पे प्राप्त किया जाए। India has seen as devastating wreckage of lives and livelihood from Covid. Bharat ने जो है वो यहाँ पे तबाही जो है वो यहाँ पे देखी है, यहाँ पे जिसमें जो है लोगों का जीवन तबाह हुआ है, लोगों की जीविकाएं जो है वो कोविड से तबाह हुई है। It too must join the global effort, इसीलिए भारत को भी यहाँ पे जो है इस अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों को यहाँ पे ज्वाइन करना चाहिए। And drum up, drum up का मतलब होता है यहाँ पे सपोर्ट करना, और भारत को यहाँ पे सपोर्ट करना चाहिए the courage, इस साहस को, टू कॉल फॉर यानी आह्वान करने के लिए, अकाउंटेबिलिटी यानी जवाबदेहिता को लेकर। आफ्टर ऑल यानी इन सब स्थितियों के बावजूद भी Beijing has done it no favour, यानी बीजिंग ने कोई भी जो है वो इसके फेवर में या इसके पक्ष में कार्य यहाँ पे नहीं किया। The way in which W H O investigators had seen stymied shows Beijing resisting full transparent evidence based international investigation. यानी यहाँ पे जो है किस तरीके से डब्ल्यू एच ओ के जो शोधकर्ता अपन ने देखा था चाइना गए थे, तो वहाँ पे स्टाइमिड जो है वहाँ पे उस चीज़ को प्रदर्शित किया गया। स्टाइमिड का मतलब वहाँ पे जो है बाधा डालना, तो बाधा डालते हुए अपन ने देखा था वहां पे। बीजिंग रेजिस्टिंग, और बीजिंग जो है वो इस चीज का विरोध कर रहा है यहाँ पे। फुल ट्रांसपेरेंट, एक पूर्णतः पारदर्शिता रूप में, एविडेंस बेस्ड जो परमाणु पे आधारित इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन है उसके ऊपर। हाउएवर, किंतु China like the international community at large, एक बड़े जो है वो स्तर पे एक अंतर्राष्ट्रीय जो समुदाय की तरह हैज ए स्टेक, यानी उसकी एक जिम्मेदारी यहाँ पे बनती है, उसकी एक हिस्सेदारिता यहाँ पे है इन डिस्कवरिंग, खोज करने में the origin of the pandemic, कि वो इस आपदा की जो है वो यहाँ पे ओरिजिन के बारे में यहाँ पे पता लगाए, एंड डिस्क्लोजिंग, और खुलासा यहाँ पे करे it if it already knows, यदि वो पहले से इस चीज़ को जानता है तो। तो यहाँ पे यही बात बोली गई है लास्ट में लेखक के द्वारा कि यदि चाइना इसकी सच्चाई को जानता है तो उसकी भी ये जिम्मेदारी है कि वो लोगों के सामने जो है विश्व स्तर पे ये चीज़ें लेके आए। It must stop playing game, इसे निश्चित तौर पर खेल खेलना बंद करना चाहिए। किसको? चाइना को, और सच्चाई जो है वो दुनिया के सामने रखनी चाहिए। यही बात जो है वो लेखक यहाँ पे बोलना चाह रहा है। इसके बाद में आज के जो है वो इस एडिटोरियल से जुड़ी हुई वोकेब को अपन यहाँ पे देखेंगे। आज की पहली वोकेब अपनी है इन्वैड। इन्वैड का मतलब होता है देखो आक्रमण करना, धावा बोल देना किसी के ऊपर, तो अटैक हो सकता है, एनक्रॉच यहाँ पे हो सकता है। रिलेंटलेसली का मतलब होता है कंटिन्यू, लगातार, बिना रुके, तो इसको अपन कॉन्स्टेंटली यहाँ पे अपन कह सकते हैं। इसके बाद में जो है ऑब्फस्केशन का मतलब होता है यहाँ पे बिविल्डरमेंट, यानी वो पजल कर रहा है लोगों को, जो है वो भटका रहा है यहाँ पे, तो उसको जो है वो बिविल्डरमेंट यहाँ पे जो है वो अपन बोल सकते हैं। इसके बाद में रैंप अप, रैंप अप का मतलब होता है किसी चीज़ को बढ़ाना, इंक्रीज करना यहाँ पे, तो इंक्रीज करना अपन इसको कह सकते हैं। सेट ऑफ का मतलब यहाँ पे क्या होता है, जब आप सेट ऑफ करते हैं तो किसी चीज़ को रीइंफोर्स कर रहे हैं, ताकत प्रदान वहां पे कर रहे हैं। इसके बाद में कैटास्ट्रॉफी होता है, किसी चीज़ को तबाह करने वाली स्थिति, तो ये तबाह करने वाली स्थिति हो सकती है। क्लस्टर का मतलब समूह से होता है यहाँ पे। आउटब्रेक का मतलब अचानक वृद्धि हो जाना, अपराइजिंग होना, बढ़ना किसी चीज़ का। ग्रीम का मतलब होता है किसी चीज़ की जो है वो यहाँ पे गंभीर जो स्थिति है, ग्लूमी जो कंडीशन है, उसको यहाँ पे अपन कह सकते हैं। गॉड का मतलब यहाँ पे जो है वो किसी को प्रेरित करना है, ठीक है। कंसर्टेड का मतलब संगठित प्रयास है ना, कंसर्टेड का मतलब यूनाइटेड या संगठित अपन कह सकते हैं, तो इसको कोऑर्डिनेटेड अपन यहाँ पे कह सकते हैं। रैकेज का मतलब तबाही को लेकर है, डिस्ट्रॉयड अपन यहाँ पे इसको कह सकते हैं। ड्रम अप का मतलब होता है सपोर्ट करना, सहारा देना किसी को।
स्टाइमिड का मतलब होता है किसी चीज़ को बाधित कर देना, रुकावट पैदा करना उसके अंदर, तो हिंडर करना यहाँ पे इसी से जुड़ा हुआ शब्द यहाँ पे है। तो ये आज की वोकेब थी जो अपन ने मैच पॉइंट के माध्यम से यहाँ पे सॉल्व करने का प्रयास इनको किया। इसके बाद में ग्रामर एक्सरसाइज पे अपन यहाँ पे चलते हैं आज अपन। अब आज की ग्रामर एक्सरसाइज को अपन सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। आज के सबसे पहले सेंटेंस पे अपन चलते हैं। All the members of the board are kindly requested to appear in the next meeting. अब देखो, हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखना कि जो है वो काइंडली और रिक्वेस्टेड दोनों एक ही चीज़ को निरूपित कर रही है यहाँ पे। तो रिक्वेस्टेड की जब बात होती है किसी से आग्रह करने की, तो आग्रह हमेशा काइंडली ही होता है। तो इस काइंडली को लिखना यहाँ पे Superfluous यूज यहाँ पे रहेगा, ये यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। तो काइंडली यहाँ से हट जाएगा। अब देखो, कभी भी कजिन सिस्टर कजिन ब्रदर नहीं लिखा जाता है, कजिन के अंदर सिस्टर और ब्रदर दोनों शामिल होते हैं, इसलिए यहाँ पे सिस्टर क्या होगा, हट जाएगा। Of the chairman said that the she would like to succeed him when his term expired. आगे वाले सेंटेंस पे चलते हैं। The principal forbade the students not to stage a walkout. अब देखो यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना, कुछ शब्द होते हैं जिनके साथ नोट का इस्तेमाल नहीं किया जाता, जैसे प्रोहिबिट है, फॉरबैट है। तो फोरबैड जो है उसके साथ यहाँ पे नोट दिया हुआ है जो कि यहाँ पे लिखना गलत है, इसको यहाँ से हटाना पड़ेगा अपन को। My elder brother asked me if I had sufficient enough. अब देखो यहाँ पे एनफ और सफिशिएंट दोनों एक ही चीज को निरूपित कर रहे हैं यहाँ पे, तो आप जो है वो किसी भी चीज को यहाँ पे हटा सकते हैं। तो यहाँ पे सफिशिएंट को जब आप रिमूव कर देंगे तो यहाँ पे एनफ यहाँ पे इसके लिए सही हो जाएगा, यानी दोनों एक साथ नहीं आ सकते, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। The patient is comparatively better. अब देखो दो कंपैरेटिव वाले शब्द जो है, यानी तुलना करने वाले दो शब्द एक साथ नहीं आ सकते, क्योंकि बेटर भी जो है वो क्या है, कंपैरेटिव जो है वो डिग्री है यहाँ पे, और कंपैरेटिवली शब्द भी उसी को बता रहा है, इसलिए कंपैरेटिवली यहाँ से हट जाएगा, बेटर यहाँ पे अपनी स्थिति के ऊपर बरकरार रहेगा। Today and I hope that he will recover soon, said the doctor. इसके बाद में जो है वो कुछ शब्द होते हैं जिनके साथ बैक नहीं लगता है, तो यहाँ पे रीइम्बर्स भी ऐसा ही एक शब्द है। तो रीइम्बर्स जो है यानी दोबारा प्राप्त होना, तो उसके साथ बैक का यूज़ नहीं किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। The money which I had spent during our journey to Kathmandu. आगे वाले सेंटेंस को देखते हैं।
He will not be able to cope up with, देखो कॉप अप विद कभी भी नहीं लिखा जाता, यानी अप इसके साथ नहीं आएगा, कॉप विद ही यहाँ पे रहेगा, यानी डील करना किसी के साथ, the pressure of the work, तो यहाँ पे कॉप विद ही रहेगा, ये आपको ध्यान रखना है। The short story should not exceed more than, अब देखो एक्सीड और मोर देन दोनों एक ही चीज को निरूपित कर रहे हैं, तो मोर देन को आप यहाँ से हटा सकते हैं, इसके बाद में आपका सेंटेंस जो है वो यहाँ पे मीनिंगफुल हो जाएगा। तो ये आज की जो एरर अपन ने देखी है ये बेसिकली जो है वो सुपरफ्लुअस यूज़ को लेकर है। यहाँ पे जो Superfluous Expression अपन कई बार सेंटेंस के अंदर लिखते हैं जो कि लिखना गलत होता है, और वर्ड Slang को लेकर यहाँ पे है। तो आज आगे जो मैं grammar concept of the day आपको बताऊंगा तो इसी से जुड़े हुए कुछ तथ्यों के बारे में अपन यहाँ पे grammar concept of the day के अंदर यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं। तो उसके ऊपर चलते हैं अपन अब। तो यहाँ पे Superfluous Expression और Slang से जुड़े हुई चीज़ों पे आज अपन चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे कुछ शब्द हैं, return, reimburse, retreat, recede, recall, recapitulate, repeat, recast, rewrite. इनके साथ कभी भी जो है वो इसके बाद में बैक का यूज़ नहीं किया जाएगा। इसी तरीके से reborn, rebuild, retreat, recast, recall, recede, इनके बाद में जो है वो यहाँ पे अगेन का यूज़ यहाँ पे नहीं रहेगा। तो ये कुछ शब्द आपको यहाँ पे ध्यान रखने हैं कि किसके साथ जो है वो बाद में बैक यूज नहीं होगा, किन शब्दों के बाद में अगेन यूज नहीं होगा। इसी तरीके से कुछ शब्द यहाँ पे हैं, after these word never use over, यानी इनको पलटा नहीं जा सकता है, है ना। Override, overturn, overshadow, overshoot, overtop, यानी इनको अपन टॉप ओवर नहीं लिख सकते, शूट ओवर नहीं लिख सकते, शैडो ओवर नहीं लिख सकते, टर्न ओवर नहीं लिख सकते, राइड ओवर नहीं लिख सकते, यानी ये इसी तरीके से लिखे जाएंगे। इसके बाद में जो है वो कुछ ऐसे शब्द हैं जिनमें नेगेटिव जो है वो चीज़ों का दोबारा यूज नहीं किया जाता, जैसे until, unless, forbid, prevent, dissuade, deny, refuse, lest, prohibit. इनके शब्दों के बाद में कभी भी नोट का यूज़ यहाँ पे सेंटेंस में नहीं होगा, क्योंकि यो, ये शब्द जो है वो पहले से ही ऋणात्मक अर्थ को निरूपित करने वाले शब्द होते हैं। तो ये इस तरीके की एरर बहुत बार एग्जाम में आती है, जिन चीज़ों को आपको यहाँ पे ध्यान रखना होता है। इसके बाद में कुछ जो है वो यहाँ पे और रिपीटेशन वाले यूज़ हैं जिनको अपन को यहाँ पे सही करके देखना होता है, उनकी लिस्ट में यहाँ पे आगे अपन चर्चा करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे अपन सारी वो लिस्ट यहाँ पे देखेंगे जिनको यहाँ पे एग्जाम में जो है वो गलत करके दिया जाता है और अपन को वहाँ पे सही करना होता है। तो पहला है इक्वली एज गुड एज, ये गलत है, एज गुड एज यहाँ पे लिखेंगे। म्यूचुअल एग्रीमेंट अपने आप में म्यूचुअल होता है इसलिए एग्रीमेंट ही रहेगा। म्यूचुअल फ्रेंड जो है वो हमेशा कॉमन फ्रेंड ही रहेंगे यहाँ पे।
Mutual dislike of each other को म्यूचुअल डिसलाइक अपन लिखते हैं। फ्री शिप को अपन जो है वो फ्री स्टूडेंटशिप यहाँ पे लिखते हैं। लेक्चररशिप को अपन जो है वो लेक्चरशिप लिखना होता है। कजिन ब्रदर कजिन सिस्टर को सिर्फ कजिन ही यहाँ पे लिखेंगे। कंसेंसस ओपिनियन जो है वो सिर्फ कंसेंसस ही होता है। कंसॉर्ट हस्बैंड, कंसॉर्ट में हस्बैंड और वाइफ दोनों इंक्लूड हैं, इसीलिए अपन इसको जो है वो कंसॉर्ट ही यहाँ पे लिखते हैं। इसके बाद में इसी तरीके के कुछ और शब्द हैं, उनके ऊपर अपन देखते हैं। कभी भी जो है वो फाइनल कंक्लूजन नहीं लिखा जाता, सिर्फ कंक्लूजन ही होता है। काइंडली रिक्वेस्टेड को अपन रिक्वेस्टेड ही यहाँ पे लिखते हैं। फनरल सर्विस को फनरल ही लिखा जाता है। सपोजिंग if को के साथ इफ़ नहीं आएगा, केवल सपोजिंग ही आएगा। सपोज if में भी जो है वो या तो अपन सपोज का यूज़ करें या फिर अपन इफ़ का यूज़ करें। During the period of war को ड्यूरिंग the war अपन लिखते हैं। ड्यूरिंग the war period यहाँ पे जो है ड्यूरिंग the war यहाँ पे लिखा जाएगा, यानी दोनों ही यहाँ पे स्ट्रक्चर गलत है। विद बैग एंड बैगेजेस के जो है के साथ यहाँ पे बैग एंड बैगेज के साथ विद का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। माई फैमिली मेम्बर को a member of my family लिखना सही है। एन इंग्लिश टीचर को ए टीचर ऑफ इंग्लिश लिखा जाता है। पासिंग मार्क्स को पास मार्क्स लिखा जाता है। लिंकिंग रोड को लिंक रोड लिखते हैं। सडनली कम एक्रोस को कम एक्रोस लिखा जाता है, क्योंकि सडनली उसके अंदर पहले से ही शामिल होता है यहाँ पे। तो ये वर्ड भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, इसको ध्यान रखना है आप पे। कम एक्रोस विद के साथ जो है वो यहाँ पे कम एक्रोस ही रहेगा, विद यहाँ पे नहीं रहेगा। कवर्ड मैन को जो है वो कवर्ड या फिर एक कवर्डली मैन यहाँ पे लिखा जाता है। फ्ली अवे के साथ जो है वो यहाँ पे अवे हट जाएगा, केवल फ्ली रहेगा। Who, which, that, इनसे पहले कभी भी एंड का यूज़ नहीं किया जाएगा, ये यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। इसके बाद में रीज़न because किसको या तो आप रीज़न that लिख सकते हैं या रीज़न वाई लिख सकते हैं। यहाँ पे ट्विंस में टू पहले से ही होता है, इसलिए यहाँ पे ट्विंस ही लिखा जाएगा। Divided into four quarters, quarters अपने आप में ही फोर है तो डिवाइडेड इनटू फोर लिखा जाएगा। अवेट फॉर में फोर पहले से ही शामिल होता है, इसलिए अवेट ही यहाँ पे लिखा जाएगा। कंप्राइज में ऑफ पहले से ही शामिल है, इसलिए सिर्फ जो है वो कंप्राइज लिखना सही है। इन्वेस्टिगेट के साथ इनटू नहीं आएगा। डिस्क्राइब के साथ कभी भी अबाउट नहीं लिखा जाता, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। इसके बाद में फाइनल स्लाइड पे चलते हैं। इसी तरीके के कुछ जो है वो और करेक्शन आपको यहाँ पे एग्जाम में ध्यान रखने होते हैं। देखो, सरप्राइज हमेशा अनएक्सपेक्टेड ही रहेगा, इसलिए सरप्राइज ही लिखा जाएगा। एक्सपीरियंस हमेशा प्रायर ही रहता है, इसलिए, इसलिए सिर्फ एक्सपीरियंस रहेगा। इनोवेशन हमेशा नया ही रहेगा, इसलिए सिर्फ इनोवेशन लिखेंगे। डेस्पाइट ऑफ की जगह सिर्फ डेस्पाइट लिखना होता है यहाँ पे। मोस्ट यूनिक कभी भी नहीं लिखा जाएगा, सिर्फ यूनिक ही आएगा। डिफ़िकल्ट डिलेमा जो है नहीं लिखा जाएगा, सिर्फ डिलेमा आएगा। लेटेस्ट अपडेट कुछ नहीं होता है, अपडेट्स लिखा जाएगा सिर्फ। रादर वेरी की जगह सिर्फ रादर लिखा जाएगा। सफिशिएंट एनफ की जगह सिर्फ सफिशिएंट लिखेंगे। कॉप अप विद की जगह सिर्फ कॉप विद लिखेंगे। बिग और ह्यूज ब्लंडर के स्थान पर सिर्फ ब्लंडर लिखा जाएगा। सिबलिंग ब्रदर सिस्टर के स्थान पर सिर्फ सिबलिंग लिखा जाएगा।
He may likely to come, यानी लाइकली टू और मे का अर्थ सेम होता है, इसीलिए आप सिर्फ जो है वो यहाँ पे दोनों में से एक ही चीज़ लिखेंगे, यानी मे का यूज़ किया जाएगा, ये यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। तो ये आज का जो है Superfluous Expressions और वर्ड Slang अपन ने यहाँ पे देखा। तो ये सारा सेशन आज का जो है वो इस तरीके से जो है मैंने जो प्रस्तुत किया है, आपको कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। आप सभी लोगों को जो है वो इस तरीके से नए-नए जो है वो ग्रामेटिकल रूल्स में जो है वो इस तरीके से सिखाता हूँ एडिटोरियल के माध्यम से। तो आप ज़रूर इन चीज़ों को रिवाइज़ करते रहें, समय-समय पर रिपीटेशंस जो है वो पुराने वीडियोस का ज़रूर करें, क्योंकि ये सिर्फ एडिटोरियल रीडिंग नहीं रहती है मेरे द्वारा, इसमें मैं नए शब्दों को भी सिखाता हूँ, ग्रामेटिकल एरर भी अपन सॉल्व करते हैं और grammar concept of the day भी मैं यहाँ पे आपको जो है वो हर दिन नई बताता हूँ। तो ये आज का वीडियो था। वीडियो को समय देने के लिए आप सभी लोगों को बहुत-बहुत धन्यवाद। शुभ रात्रि।